हेलो एवरिवन, चटाकर है सोई में आज हम बनाएंगे सर्दियों के बहुत ही खास मक्के के आलो के पराथे मक्के के पराथे और रोटी बनाना बहुत टफ होता है, बहुत से लोग नहीं बना पाते हैं पर आज मैं आपको एक बहुत ही आसान तरीका बताऊंगी स्टफ्द मक्के के पराथे बनाने का तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो, ये देखे, सबसे पहले हम यहां एक बोल में एक कप आटा लेंगे और दो कप मक्के का अटा लेंगे, तो एक पारट आपको आटे का, और दो पारट लेना है, उसमें नमक डालना है और इसे अच्छी तरह से पहले mix कर लेना है नमक को, फिर इसमें आप थोड़ा सा मोयन डालेंगे तो यहां मैंने लगबग दो चमच मॉयन डाला है और इसे मिक्स करके अच्छी तरह से फिर थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर हम इसका एक डो तैयार करेंगे तो आज जो मैं आपको तरीका बता रही हूँ वो नौर्मल जो डो होता है उससे रोटी पराथे बनाने का बता रही हूँ कोई हमें इसे boil नहीं करना है कोई इसमें जंजट नहीं करना है simple जो हम जिस तरह से आटा लगाते हैं आटा गूर्टते हैं उसी form में मैं आपको बताऊंगी कि कितने आसान तरीके से आप stuffed मक्के के पराठे बना सकते हैं आलू के पराठे बनाएंगे आज हम रख दिया है तब तक हम stuffing टैयार कर लेते हैं तो यहाँ आलू को आपको कद्दू कस करके लेना है क्योंकि अगर आलू मोटा रह जाएगा तो वो पराठे में stuff करते टाइम पराठा फट सकता है यह देखिए बारिक बारिक हमने इसे कद्दू कस कर लिया अब इसमें हम डालेंगे स्वादन सा नमक लाल मिर्ची पाउडर और चट पटी सी एक stuffing दयार करेंगे अमचूर पाउडर गरम मसाला धनिया पाउडर और खुब सारा बारिक कटा हुआ हरा धनिया और हरी मिर्ची और यह सब डाल कर हम इसे mix कर लेंगे और stuffing बनाने के बाद आपको इस तरह से इसके balls बनाने हैं क्योंकि आप loose जो stuffing है उसको stuff करेंगे तो वो आपको थोड़ा tough रहेगा आप इस तरह से पहले normally जितने पराठे बनाने हैं उतने आप आलू की stuffing के balls बना लीजे और balls बना कर तयार कर लीजे फिर हम देखते हैं दस मनिट बाद हमारा dough सेट हो चुका है अब हम लेंगे ऐसी transparent थैली जो की बहुत ही आसानी से आपको अपने घर में मिल जाएगी तो आपको थैली के दो पार्ट चाहिए आपके पास कैसी भी थैली हो आप उसको दो पार्ट में काट लीजे फिर एक पार्ट को इस तरह से चकले पर रखकर उस पर थोड़ा सा ओयल लगा दीजे ये बहुत ही खास ट्रेक है फ्रेंट्स वीडियो को skip किये विना पूरा वाच करिएगा चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे ये देखे अब हमने लिया दो और आठे को आपको एक कटोरी की शेप देनी है पहले हाथ से दबाते हुए हलका सा ओयल लगाई है और कटोरी की शेप देकर इसमें वो बॉल रखके धीरे धीरे से अंदर प्रेस करते हुए बंद कर दीजे ये देखे कितनी आसानी से ये स्टफ हो चुका है और अगर आप लूज वाली स्टफिंग रखते न तो वो आपको बहुत प्रॉब्लम होती ये देखे कितना इजीली ये स्टफ हो चुका है अब हमने इस पर ओइल लगा दिया थोड़ा सा और और दूसरा वाला जो हमारा थैली का पाट था न वो हम इस पर रखकर और इसे इस तरह से बेल लेंगे ये देखे बिना चिपके, बिना फटने का जंजट बहुत ही आसान तरीके से मक्य के आलू के पराठे आप बना सकते हैं आपको इसे गुमाने के लिए उठाना ही नहीं है आपको इसे गुमाना है तो आप इसको थैली को गुमाते जाएए और ये गोल होता जाएगा ये देखे कितनी एजीली थैली हट गई अब आप दूसरा पार्ट हटाने के लिए हाथ पर लीजी पराठे को और सेकिंड वाला पार्ट भी हटा दीजी ये देखे कितना बढ़िया हमारा मक्य का पराठा बिल चुका है तवा गरम हो चुका है तवे पर पराठा डालने से पहले आप उसे ओईल से ग्रीस जरूर कर लीजेगा हरना पराठा चिपक जाएगा तो ये देखे अब हमने इस पर पराठा डाल दिया है और धीमी आज पर आप इस पराठे को सेकियेगा बहुत ही बढ़िया सिकता है ये एकदम खसता एकदम कुरकुरा बनता है ये ये देखे बस धीमी आज पर आप इसे सिकने दीजे और जैसे ही आपको लगे कि ये सिक रहा है तो इसे पलट दीजे बहुत जबर्दस ट्रिक मैंने आज आज आपको बताईए इस ट्रिक से जिनने खाना नहीं बनाना आता होगा वो भी पराठे रोटी बहुत आसान तरीके से बना सकते है ये देखे अब इसे हम ओयल या घी लगाकर जिसमें भी आप सेखना चाहते है उसमें आप इसे धीमी आज पर सेख लेजे अभी आपको दिखाऊंगे ये कितनी अच्छी तरह फूल जाएगा है स्टफ पराठा पर बहुत आसानी से फूल जाएगा ये देखे इसका फूलना स्टार्ट हो चुका है पराठे का और इस तरह से आपने ऐसे प्रेस करते जाएए साइट से ये देखे आप इसको पलटे न तो जो आपका ये बड़ा वला स्पून है न इसी से पलटिएगा हाथ से उठाएंगे तो ये तूट सकता है तो सेखते डाइम आप इसे स्पून से ही पलट देजेगा और ये देखे इस तरह से दबा दबा कर धीमी आज पर आप इसे सेख लेजे बहुत बड़िया पराठे बनते हैं आप एक बार जरूर ट्राए करिएगा अगर आपको रोटी पराठे बेलना ना आता हो न तो भी आप बहुत आसानी से मक्य की आलू के पराठे बना सकते हैं इसी तरह आप रोटी नॉर्मल पराठे कुछ भी बना सकते हैं ठेली की हेलिप से आप बनाईएगा बहुत आसान तरीका है ये देखे आप पराठे को बहुत अच्छी तरह से सिलखने ज़रूर दीजिएगा क्यूंकि स्टफ पराठा है थोड़ा खसता, थोड़ा कुरकुरा अच्छा लगता है ये देखे बहुत ही अच्छी तरह से अब बस हमारा पराठा सिकर तेयार है आप इसे किसी भी सबजी के साथ, दही के साथ, किसी भी चीज़ के साथ इंजोई कर सकते हैं ये देखें फ्रेंट्स आपको अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो इसे लाइक जरूर कर दीजेगा ये देखें पराठा तैयार है अब इस पर हम लगाएंगे वाइट वला बटर आप जो भी बटर लगाना चाहें बटर लगा दीजे किसी भी सबजी के साथ आप इसे इंज चुका है ये देखें हमारा स्टफ आलू का पराठा कितना बढ़िया और कितना टेस्टी बनकर तैयार है फ्रेंट्स ऐसी ही आसान और नई नई रेसिपीस के लिए मेरी चैनल से जुड़े रहें